हेलो एवरीवन, आ, मुझे काफ़ी, मैंने वैसे देखो डेली क्लासेस में डाल रहा हूँ जिन बच्चों का एग्ज़ाम है अभी, बेसिकली एसओएल के लिए बीकॉम प्रोग्राम की मैं बात कर रहा हूँ, जिन बच्चों का एग्ज़ाम है मैं क्लासेस तो डाल रहा हूँ आपके, लेकिन फिर भी कुछ एक चैप्टर, सबसे पहले मैं बात करूँ कि आपको प्रिपरेशन और एग्ज़ाम कैसे अटेम्प्ट करना है, इन बातों को आप सुन लीजिए अच्छे से, शायद आपको थोड़ा वैल्यू एडिट हो जाएगा। पहली कुछ बातों को आप बहुत ज़्यादा ध्यान देंगे और ध्यान से समझेंगे। पहली चीज, जो पेपर हमारा रेगुलर या नॉन कॉलेजिएट का आया था उस पेपर को बेस बिल्कुल भी नहीं मानना है कि वैसा ही पेपर आएगा। मैं मान के चलता हूं कि वैसा पेपर आ भी सकता है और नहीं भी आ सकता। आपने जो सीखा है, आपने जो नॉलेज लिया है, उसको आप शार्प करिए, उसको एनहांस करिए, उसके ऊपर काम करिए, ना कि उस पेपर के जो आया है उसके ऊपर काम करेंगे। हाँ, उस पेपर को आप सॉल्व जरूर करें। सॉल्व करने का मतलब जस्ट वन टाइम सॉल्व कर लिया, हाँ भाई एक क्वेश्चन हो गया, बस दैट्स इट. उसको बिल्कुल ऐसा नहीं कि रट लेना है वैसा ही पेपर आएगा, नहीं। आपने एक बार सॉल्व कर लिया तो पेपर भी सॉल्व हो गया, बाकी आप तैयारी रखिए, ठीक है। दूसरी बात, एग्जाम कैसे अटेम्प्ट करना है, ये चीजें आपको ध्यान रखना है, फोकस रखना है। सर कैसे एग्जाम अटेम्प्ट करना है, आपका एग्जाम थ्योरी और प्रैक्टिकल में होगा। सबसे पहले आपको मेरे हिसाब से थ्योरी करना चाहिए, ये मेरा ओपिनियन है, बच्चे का अपना अपना ओपिनियन होता है। थ्योरी अटेम्प्ट कर लेना चाहिए सर, क्योंकि हम लर्न करके जाते हैं, पढ़ के जा रहे हैं, तो पढ़ के अगर बहुत अच्छे से याद है, पता है यार ये तो अभी पढ़ के आया था, ये पूरा याद है, फटाफट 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 लिखना है, तो पहले थ्योरी अटेम्प्ट करिए नंबर वन पे सर। नंबर दो पे आप एचपी का क्वेश्चन अटेंड करिए क्योंकि ये आसान होता है। नंबर तीन पे आप सीजी का क्वेश्चन अटेम्प्ट करिए, ये आसान होता है। नंबर चार पे आप सैलरी का क्वेश्चन अटेम्प्ट करिए, मैं उसी हिसाब से लेके चल रहा हूं जिसके अंदर आपके चांसेस मतलब के कम है। दूसरी बात, एक और चीज कि भाई कई बार हमारे एग्जाम के अंदर मैंने देखा है एसओएल के अंदर, I don't know, मैं किसी के ऊपर कोई कमेंट नहीं करना चाहता, हर कोई अपने हिसाब से चल रहा है, भैया चलने दीजिए। मेरा बस यही काम है कि आप लोग बस पढ़ के और अच्छे से पास होंगे। अगर दूसरा कुछ काम गलत कर रहा है तो हमें क्या मतलब, करने दो भाई, हटाओ। तो डीयू के अंदर मैंने देखा है कि भाई बच्चे बोल रहे हैं सर एक साथ डेस्क पे बैठ के करते हैं, जो कि बहुत ही गलत है मेरे हिसाब से। ये तो प्राइमरी के बच्चों को भी अलाउड नहीं किया जाता कि एक साथ बैठ के कर लिया जाए। अब दिल्ली यूनिवर्सिटी को सोचना चाहिए कि क्या है सही और क्या है गलत, मैं तो उसमें नहीं बोल सकता। बच्चे क्या कर रहे हैं, आपस में डिस्कशन करके कर रहे हैं, जिससे हो सकता है कि एक बच्चे का आंसर कुछ और आ रहा हो, एक बच्चे का आंसर कुछ और आ रहा हो। उस डिस्कशन को आप जब करेंगे ना, उसमें बैठ के यार तेरा आंसर ये आया, मेरा तो ये आया, देख ले एक बार, तू चेक कर, तू चेक कर, तू चेक कर, तू चेक कर, तीन घंटे निकल जाएंगे, कोई भी चेक नहीं कर पाएगा। तो सबसे पहले बिलीव ऑन योरसेल्फ, आप अपने ऊपर बिलीव करिए कि जो आपने किया है सर हंड्रेड परसेंट एक्यूरेट है, जो सीखा है वो हंड्रेड परसेंट एक्यूरेट है। वही बच्चा उसकी बात पे बिलीव कर ले जो भैया दूसरे से सीख के आया। कई बार ऐसा भी होता है, आप ऑब्जर्व करना, अरे ये मैं तो सुबह ही करके आया था, वही क्वेश्चन आ गया और वही मैंने कर दिया एज इट इज, बिल्कुल सही क्वेश्चन है, तेरा गलत है, बिल्कुल भी मत माने, आपने कर रखा ना, हाँ भाई मेरा गलत है, हम फेल हो जाएंगे, कोई दिक्कत नहीं, हम अपने हिसाब से कर लिया हमने।
मन, आप मन सबसे पहले आपको स्ट्रांग बनाना है उसके अंदर, क्योंकि जितना ज्यादा आपको टीचर आपको आजादी देंगे ना एग्जाम हॉल में, आपका पेपर छूट जाएगा। इस बात का ध्यान रखिएगा स्पेशली। दूसरा, किसके साथ क्या हो रहा है, कौन मोबाइल चला रहा है, कौन फोन चला रहा है, कौन फोन अंदर लेके आया है, कौन किससे पूछ के आ रहा है, कौन बाथरूम जा रहा है, कौन कहाँ जा रहा है, सर इन चीजों को अवॉइड करिए। आपका फोकस होना चाहिए, क्वेश्चन पेपर आया पेन नहीं रुकना चाहिए, कैलकुलेटर है फटाफट करना चाहिए। कोई साथ वाला पूछे बोले भाई बाद में बताऊंगा, पूरा पेपर दिखा दूंगा, बस दो घंटे मुझे करने दे, मैं तेरे को पूरा पेपर दिखा दूंगा। दो घंटे पहले आप अपना कर लीजिए, पहले पूरा करिए, ठीक है ना। सर कौन सा करना है, सबसे पहले थ्योरी याद है तो थ्योरी करिए, फिर एचपी, फिर सीजी, जिसको जैसे अच्छा लगे वैसे भी कर सकता है। उसके बाद सर हमारा पीजीबीबी, एक जो टांग अड़ा रहा है ना हर बार बच्चों के माइंड में पीजीबीबी, इसका पूरा चैप्टर मैंने कुछ प्रोविजन किया है, मैं अभी बताता हूं ये करना है। आपका क्वेश्चन पेपर जो डिजाइन हो सकता है, हो सकता है, कई बार मैंने रेगुलर कॉलेज में किया, बोला सर आपने तो फंसवा दिया, आपने पीजीबी बोला था हम छोड़ के चले गए, आपकी वजह से रह गया। भाई मैंने कहा था प्रोबेबिलिटी है, और मैं अब भी कह रहा हूं कि प्रोबेबिलिटी है। पहला क्वेश्चन जो आएगा वो आएगा असेसमेंट ईयर या फिर प्रीवियस ईयर या फिर रेजिडेंशियल स्टेटस। दूसरा क्वेश्चन बनता है सर सैलरी। सर तीसरा क्वेश्चन बनता है एचपी और सीजी से, एचपी और सीजी से। चौथा क्वेश्चन ऐसा हो सकता है तीसरा एचपी और चौथा सीजी, इस बार पीजीबीपी से दे दिया इन्होंने, तो सर पीजीबीपी का क्वेश्चन करके जाइएगा। पांचवा क्वेश्चन आपका आता है थ्योरी। थ्योरी के अंदर क्या क्या आ जाता है सर? आप बोलेंगे सर थ्योरी में क्या क्या पढ़े, set of carry forward, clubbing, deduction, other source. Sir ये पार्ट हमारे थ्योरी के हैं जिसमें से क्वेश्चंस हमेशा एग्जामिनर पूछ लेता है, इस बात का आपको ध्यान रखना है। प्रैक्टिकल में सैलरी वगैरह ये सारी चीजें हैं। करना कैसे है सर, अभी टाइम कम बचा है, करना क्या है, बहुत सिंपल सी बात है सर। सैलरी के क्वेश्चन चार क्वेश्चन कर लीजिए सैलरी के, बस एक घंटे में चार क्वेश्चन कैसे करना है सर। एक क्वेश्चन आप कर लीजिए, दो क्वेश्चन रिटायरमेंट वाले जो क्वेश्चन दे रखे हैं टेन ईयर के अंदर, और दो क्वेश्चन नॉर्मल दे रखे हैं, वो कर लीजिए, ठीक है। क्लबिंग ऑफ इनकम के थ्योरी फटाफट से रिवाइज करिए। बाकी मैंने वन शॉट वीडियो भी सबका बनाया हुआ है कि कैसे किसको करना है, वो चीज आप ध्यान रखिएगा, ठीक है। अब हम बात करते हैं मुद्दे की कि सर मैं यूट्यूब पे काफी सारे वीडियो मैं डाल रहा हूं, कुछ बच्चे कह रहे हैं सर ये नहीं हो रहा, वो नहीं हो रहा, ऐसा नहीं हो रहा, तो मैं उन लोगों के बच्चे के लिए सोल्यूशन यही लेके आ सकता हूँ भाई, अब मेरे पास कोई रास्ता बचा नहीं है, इसलिए मैं कह रहा हूँ कि आप सभी का जो भी है ना, मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रहा हूँ, सिर्फ मात्र ट्वेंटी नाइन रुपीज जो कि आपका इंटरनेट हैंडलिंग चार्ज लगता है और टैक्स मान लो आप एक तरीके से, ट्वेंटी नाइन रुपीज में आप पूरे कोर्स को एक्सेस लीजिए, एक दिन का कोर्स होगा जिसके अंदर सारे पीजीपी भी मिल जाएगा, जिसके अंदर सब कुछ मिल जाएगा। मैं, मैं अभी भी ये कह रहा हूं कि भैया जिसने कर लिया उसको लेने की कोई जरूरत नहीं है। ट्वेंटी नाइन रुपीज बहुत बड़ी अमाउंट है, ट्वेंटी नाइन रुपीज कि कोई अमाउंट भी नहीं है, दोनों चीजें हो सकती है। कुछ ट्वेंटी नाइन रुपीस में एक छोले भटूरे भी नहीं आएंगे और ट्वेंटी नाइन रुपीस एक हफ्ता भी चलाया जा सकता है, बच्चों के नीड्स के ऊपर डिपेंड करता है। सीधी बात है, मैं ये नहीं कह रहा कि मैंने भैया ये कर दिया वो कर दिया, मेरी ये मजबूरी है। हाँ, इसके अंदर क्या मिलेगा आपको सर, इसके अंदर सारे जितने स्टार वाले वीडियो बोल रहा था ना, क्योंकि एक दिन बचा है, मैं यूट्यूब पे कमिटमेंट था, मैं कर नहीं पाया वो चीज़ें, कुछ चीज़ें रह गई, तो सारे स्टार वाले वीडियो, सारे रिवीजन लेक्चर सब कुछ मिल जाएगा, एक्सेस आपको पूरा का पूरा मिल जाएगा, don't worry about it, सब कुछ मिल जाएगा सीक्वेंस से लाइव क्लास में सारी चीज़ें। अभी प्राइस उसका नौ सौ निन्यानवे रुपये है। मैं एक बार समझा भी दूं कि कैसे कैसे देखना है, देख लीजिए फटाफट। जैसे मान लेते हैं कि इनकम टैक्स का प्रोग्राम का मैं लिंक दे दूंगा, अभी प्राइस क्या है सर इसका, थ्री नाइन्टी नाइन कर रखा है, जो कि मैं ट्वेंटी नाइन अभी बोलूंगा। कोई कूपन कोड नहीं चाहिए, कुछ नहीं चाहिए, मैं टू नाइन्टी नाइन ही करवाऊंगा। जिन बच्चों को लेना है भैया ले लीजिए, एक्सपायरी थ्री डेज में है ये। तो सबसे पहले देखना कैसे है, देखिए सबसे पहले हमारा इंपॉर्टेंट थ्योरी क्विक रिवीजन, सात वीडियो है सर, एक घंटे की वीडियो है, सात वीडियो आप देखिए, कुछ वीडियो है तेरह मिनट, कुछ तीन मिनट, ये सारी चीजें, और साथ के साथ इन सब के थ्योरी के ना मैंने पीडीएफ भी डाल दिए हैं ताकि आपको एक जगह मिल जाएगा, ठीक है ना। और जिन बच्चों ने बिल्कुल भी अभी पढ़ाई नहीं करी तो सिर्फ focus on the theory, theory के फोकस करिए, जितना कर सकते हैं वही आपके लिए फ्रूटफुल है। इसके बाद आपको क्या नहीं देखना, मैं सारी वो वीडियो अननेसेसरी जो है वो मैं हटवा दूंगा। टेन डेज का प्लान हटा दो, इंपॉर्टेंट क्विक रिवीजन ये करना है आपको थ्योरी का, हाउ टू डाउट ये रहेगा आपका, income tax how to study, ये सब चीजें हटा दूंगा मैं। इसके बाद इंट्रोडक्शन जरूर कर लेना है, इसमें से थ्योरी पूछा जाएगा, बेसिक कॉन्सेप्ट हो गया, residential income from house property. अब देखिए जैसे हाउस प्रॉपर्टी में सर यहाँ सत्ताईस वीडियो है, देखिए सत्ताईस में से क्या पूरे सत्ताईस करेंगे? नहीं, पहली क्लास करिए, दूसरी क्लास करिए, तीसरी क्लास करिए, बाकी सभी क्लास में मैंने हटा दिया, बाकी करने की जरूरत ही नहीं है। सिर्फ क्वेश्चन करना है तो यहाँ पे टेन ईयर के सारे सोल्यूशन भी आपको इनफैक्ट मिल जाएंगे, उसकी कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। सर ऐसे बच्चे जो हैं जो बोलते हैं सर सैलरी का क्या होगा, फिर कैपिटल गेन में भी देखिए उन्नीस क्लासेस हैं, और हालांकि मैंने यूट्यूब पे सारी वीडियो डाली है, अगेन मैं कह रहा हूँ, लेकिन कुछ बच्चे जो कि ज़्यादा वीडियो की वजह से परेशान हो रहे हैं तो वो ये कर सकते हैं, जैसे कि कैपिटल गेन के अंदर आपकी उन्नीस क्लासेस हैं, उन्नीस में से स्टार लगा दिए हैं, यही मैं स्टार की बात करता था, दस दस मिनट नौ नौ मिनट की वीडियो कम की, वहां पे आप स्पीड में भी कर सकते हैं, वन एक्स टू एक्स पे वीडियो को डाउनलोड भी कर सकते हैं। एक दिन है, ज़्यादा मैं पजल नहीं करना चाहता, जो आपको आता है पहले वेस्ट उसके ऊपर करेंगे। इसके बाद क्विक रिविजन्स के चार्ट हैं आपके, कि जो आपने क्विक रिवीजन किया है उसका आपका सारा का सारा यहाँ पे डाला हुआ है। अब इसके बाद बात करते हैं सैलरी। सर सैलरी के अंदर 33 वीडियो है, लेकिन इसके अंदर भी मैंने स्टार लगा दिया है, रिवीजन डाल दिया है मैंने पूरा, कैसे रिवीजन किया जाए, तो पूरा का पूरा मैंने यहाँ पे रिवीजन डाल दिया है। सैलरी की बात करें तो ये सारा का सारा ना एक हमारा छोटा सा प्रोसेस है जिसको मैंने डाला हुआ है। तो होपफुली आपको ये बातें समझ में आई होगी और समझ में आने के बाद आप इसको इम्प्लीमेंट भी कर पाओगे और अच्छे से इसको अप्लाई भी कर पाओगे, ठीक है ना। तो ठीक है, हम इसी तरीके से मैंने जो कहा, मैं लिंक दे दूंगा 29 का भी, मैं प्राइस मैं रिक्वेस्ट कर रहा हूँ टीम मैनेजमेंट से, वो कर देंगे अभी। तो आपको 29 में पूरा एक्सेस मिल जाएगा, जिन्होंने नहीं कर रखा है करिए। जो भी डाउट आता है सर, डाउट के लिए उसी के अंदर नंबर गिवन है, उसी नंबर पे आप पूछ सकते हैं। तो बस आपको यही इन्फॉर्मेशन था। All the very very best. आप अच्छे से एग्जाम लिखिए, अपने ऊपर कॉन्फिडेंस रखिए, आपने जो पढ़ा है अच्छा पढ़ा है, और बस कॉन्फिडेंस अपने ऊपर रखना है, दूसरों की बातों में बिल्कुल भी नहीं आना। Thank you so much. मिलते हैं हम नेक्स्ट क्लास के अंदर बहुत जल्दी। आपका सेमेस्टर, अ, जो है 6 तारीख से, 5 को एग्जाम खत्म है, 6 तारीख से सेमेस्टर आपका 4 भी स्टार्ट कर रहा हूँ, क्योंकि बहुत एक लेंदी प्रोसेस है उसके अंदर ना। कॉर्पोरेट अकाउंट बहुत बड़ा एक मान के चलो सिलेबस है, जो कि 4 से 5 महीने में ख़त्म हो जाए वही बहुत बड़ी बात है आपके लिए। तो मिलते हैं इसी तरीके से नेक्स्ट क्लास में। Thank you so much.